कौन सी स्त्रियां संतान सुख से वंचित रहती हैं? नमस्कार मेरे प्रिय मित्रों, आप सभी को राधे राधे। आज की कथा है कौन सी औरतें संतान सुख से वंचित रहती हैं। मित्रों, ये दुख सिर्फ वही स्त्रियां समझ सकती हैं जिनको किसी भी संतान की प्राप्ति नहीं होती है। ये दुख उन स्त्रियों के लिए बहुत भयानक होता है। मित्रों, इस दुख को लेकर एक कथा व्याप्त है जिसे स्वयं माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु ने बताया है। तो चलिए हम इस कथा को सुनते हैं। एक बार की बात है, माता लक्ष्मी जी ने वंदन करते हुए भगवान विष्णु से कहा कि हे प्रीतम, आज मेरे मन में तीन प्रश्न हैं जो भड़क रहे हैं। हे प्रभु, यदि आप मेरे मन में उठ रहे इन तीनों प्रश्नों का निवारण कर दें तो मैं पृथ्वी लोक पर उन माताओं की गोद भर सकूंगी जो अपनी संतान सुख से वंचित रहती हैं। तब भगवान विष्णु ने कहा, हे देवी लक्ष्मी, आखिरकार तुम्हारे वे तीन प्रश्न कौन से हैं? तब माता लक्ष्मी जी बोली, हे प्रभु, मेरा पहला प्रश्न है कि मैं वह कौन सी स्त्री है जो संतान सुख से वंचित रहती है। मेरा दूसरा प्रश्न यह है कि कौन सी स्त्री समय से पहले विधवा होती है। और मेरा तीसरा प्रश्न आपसे यह है कि कौन सा श्रृंगार करने पर स्त्री को स्वर्ग में स्थान मिलता है। तब भगवान विष्णु मुस्कुराते हुए कहते हैं, हे लक्ष्मी, ये तीनों प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। जो भी व्यक्ति इन प्रश्नों को जान लेता है और अपने जीवन में इन प्रश्नों को उतार लेता है, उसके जीवन में सुख ही सुख हो जाता है। भगवान विष्णु कहते हैं, हे देवी लक्ष्मी, लेकिन मैं तुम्हारे इन सभी प्रश्नों के उत्तर एक कथा के माध्यम से दूंगा। इस कथा के द्वारा तुम अपने प्रश्नों के उत्तर ठीक से जान पाओगे, परंतु जब तक मैं इस कथा को सुनाऊंगा तब तक तुम्हें इस कथा को ध्यान से सुनना होगा। तो माता लक्ष्मी ने कहा, हे प्रभु, मैं तुम्हें वचन देती हूँ कि मैं इस कहानी को अपनी पूरी सच्ची आस्था और सच्ची श्रद्धा से सुनूंगी। आप चिंतन ना करें और कृपया उस कथा को प्रारंभ करें। मित्रों, आप सभी भी इस कथा को पूरा सुने, इसे आधा अधूरा सुनना पाप माना गया है। भगवान विष्णु कहते हैं, हे देवी लक्ष्मी, सिकंदरपुर नाम का एक छोटा सा गांव था। उस गांव में एक साहूकार रहता था। साहूकार के दो बेटे थे जो आचरण के बहुत अलग-अलग प्रकार के थे।
दोनों बेटों की शादी भी हो चुकी थी। साहूकार और साहूकार के बड़े बेटे का स्वभाव बहुत ही दृष्ट प्रवृत्ति का था, इसलिए साहूकार की पत्नी अपने बड़े बेटे की पत्नी से बहुत ही ज्यादा आदर और प्रेम के साथ पेश आती थी। वहीं छोटे बेटे की पत्नी बहुत ही अच्छे स्वभाव की थी, वह प्रतिव्रता नारी भी थी। छोटी बहू ही घर का सारा काम किया करती थी। इतना कुछ होने के बावजूद भी साहूकार की पत्नी और साहूकार के बड़े बेटे की पत्नी छोटी बहू का हमेशा अपमान करती रहती थी। मित्रों, भगवान विष्णु कहते हैं कि हे देवी लक्ष्मी, साहूकार के बड़े बेटे का एक बेटा था और साहूकार के छोटे बेटे को एक पुत्री थी। साहूकार की पत्नी बड़े बेटे के पुत्र को लेकर छोटी बहू को हमेशा ताना मारा करती थी, लेकिन वह छोटी बहू क्या कर सकती थी? वह हमेशा ताने सुनती रहती थी और पलट कर कभी जवाब नहीं देती थी। भगवान विष्णु आगे कहते हैं, हे देवी लक्ष्मी, अब मैं तुम्हें छोटी बहू की कहानी अच्छे से सुनाता हूँ। इस कहानी को सुनकर तुम्हें तुम्हारे पहले प्रश्न का उत्तर मिल जाएगा। मित्रों, भगवान विष्णु कहते हैं, तुम्हारा पहला प्रश्न था कि वह कौन सी स्त्री होती है जिसे संतान का सुख नहीं मिलता। तब भगवान विष्णु कहते हैं कि उस साहूकार की पत्नी पहले से ही बहुत ही दृष्ट स्वभाव की थी। उसके कुटिल और दुष्ट स्वभाव से उसके घर वाले बहुत परेशान थे, परंतु वे किसी को कुछ कह नहीं पाती थी, क्योंकि सब उसे उलट के जवाब दे देते थे। तब उसने अपनी सीधी सीधी अपनी सीधी सादी छोटी बहू को कुछ ज्यादा ही परेशान करना शुरू कर दिया। उस छोटी बहू को सताने में उसे बहुत आनंद आता था। छोटे बेटे की पत्नी का नाम मधुबाला था। बेचारी मधुबाला सुबह उठकर घर के काम में लग जाती थी। इतना करने के बावजूद भी मधुबाला साहूकार की पत्नी की नज़र में कामचोर बन के खटकती रहती थी। एक दिन की बात है, मधुबाला घर में झाड़ू लगा रही थी। तभी साहूकार की पत्नी ने कहा, तेरे हाथ में जान नहीं है क्या? जल्दी जल्दी झाड़ू लगा। और कहा, देख मैं अभी मंदिर जा रही हूँ, मेरे मंदिर से लौटने से पहले घर के भोजन का बन जाना चाहिए। मैं मंदिर से आते ही भोजन को खाऊँगी। और हाँ, साथ ही ये भी याद रखना कि अन्न का एक दाना भी बर्बाद ना हो पाए। बेचारी मधुबाला कर भी क्या सकती थी, वो अपनी सास की बातों को सुनती रही। जैसे ही उसकी सास चली गई तो मधुबाला झाड़ू लगाकर खाना बनाने में लग जाती है। जब मधुबाला खाना बना रही थी तो वो सोच रही थी कि मैं इतना काम करती हूँ, लेकिन इतना काम करने के बाद भी एक पल के लिए भी चैन की सांस नहीं ले पाती हूँ। इतना सोचते सोचते उसे दरवाज़ा खटकाने की आवाज़ आई। मधुबाला ने सोचा कि अभी तो भोजन तैयार ही नहीं हुआ।
लगता है कि मेरी सास मंदिर से आज बहुत जल्दी लौट आई हैं। मधुबाला ने दरवाज़ा खोला तो उसने देखा कि दरवाजे पर एक संत महात्मा खड़े हैं। भगवान विष्णु आगे कहते हैं, हे देवी लक्ष्मी, वह साधु महाराज मधुबाला से कहते हैं, तेरा सुहाग अमर रहे, अगर मुझे कुछ भोजन करा दे, मुझे बहुत तेजी से भूख लगी है। मित्रों, भगवान विष्णु कहते हैं कि मधुबाला बहुत ही सुशील और संस्कारी बहू थी। उसने सोचा कि मैं इन संत को भोजन करा देती हूँ, लेकिन यदि मेरी सासू माँ आ गई तो मैं मुसीबत में आ जाऊंगी। मधुबाला ने फिर कुछ देर तक विचार किया। उसके बाद उसने उस संत को भोजन कराने के लिए अंदर आने को कहा। उसी समय मधुबाला के मन में सोच रही थी कि डरना कैसा, अगर मेरी सास भी आ गई तो और मुझसे कुछ कहेगी तो मैं उनसे कह दूंगी कि मैंने अपने हिस्से का भोजन इन संत महात्मा को दे दिया है। भगवान विष्णु आगे कहते हैं, हे देवी लक्ष्मी, फिर ऐसा सोचकर मधुबाला उन महात्मा को अतिथि धर्म का पालन करते हुए उस साधु को भोजन करा रही करा ही रही थी कि तभी मधुबाला की सास आ गई और उस संत को घर के अंदर भोजन करता हुआ देखकर मधुबाला की सास का गुस्सा सातवें आसमान पर चढ़ गया और वह संत महात्मा से कहने लगी, यहाँ किसी प्रकार का भंडारा या दावत नहीं चल रही है जो कोई राह में चल रहे भिखारी को खाना खिला रही हो। सुकन्या ने अपनी सास को बहुत रोका, लेकिन उस दृष्टि उस दृष्ट स्त्री ने उस संत को धक्के मारकर भगा दिया। वह संत जिस थाली में खाना खा रहा था उसका खाना उठाकर फेंक दिया। उसका क्रोध अब मधुबाला पर टूटा तो उसने कहा, अरे दुष्ट बेहुदा औरत, मैंने तुझसे कहा था कि मेरे आने तक अन्न का एक भी टुकड़ा बर्बाद नहीं होने पाए, लेकिन तूने ये क्या किया? तूने इतना सारा भोजन उस भिखारी संत को दे दिया। भगवान विष्णु कहते हैं, हे देवी लक्ष्मी, मधुबाला बोली, सासू माँ, मैंने सन्यासी को अपना भोजन दे दिया है, इसमें आखिर इतना गुस्सा होने वाली कौन सी बात है? घर पर आए हुए मेहमानों को कभी भी खाली हाथ नहीं जाने देना चाहिए। भगवान विष्णु कहते हैं कि हे देवी, इस प्रकार सास और बहू की आपस में तकरार चल रही थी। अंत में उसकी सास ने मधुबाला को भी धक्के मारकर बाहर निकाल दिया। अब वह रोती हुई और दरवाजा पीटती रही। उसकी सास का दिल पत्थर जैसा हो गया। अब मधुबाला के पास एक ही रास्ता बचा था कि वह अपने मायके वापस लौट जाए। मित्रों, भगवान विष्णु कहते हैं कि हे देवी लक्ष्मी, इस प्रकार मधुबाला अपने मायके की ओर जाने लगी। रास्ते में एक घना जंगल पड़ा था।
मधुबाला भूख प्यास से तड़पते हुए अपने मायके की तरफ जाने लगी। तभी अचानक से बादल गरजने लगे और देखते ही देखते मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। भगवान विष्णु कहते हैं, हे देवी, मधुबाला बारिश से बचने के लिए एक पेड़ की शरण ली। हवा का वेग इतना तेज था कि उसका बचना मुश्किल हो गया। उसी पेड़ की जड़ में एक कोटर बना था। मधुबाला यह सोचकर अंदर जाने लगी कि बारिश खत्म होने के बाद वे वापस बाहर चली आएगी। बाहर वर्षा हो रही थी और बाहर कोटर में छिपकर बारिश खत्म होने तक समय बीता सकती है। भगवान विष्णु कहते हैं, हे देवी लक्ष्मी, जब सुकन्या उस कोटर में घुसी तो वह एक साधु प्रकट हुए। उन्होंने कहा, बेटी, मुझे मालूम है कि तुम्हारे सास ससुर दुष्ट प्रवृत्ति के हैं और तुम्हें रोज ताना मारते हैं, क्योंकि तुम्हारी जेठानी को पुत्र की प्राप्ति हो गई है और तुम्हें अभी तक पुत्री की प्राप्ति नहीं हुई है। इसलिए तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें एक किताब देता हूँ। इस किताब में जो उपाय लिखे हैं उन मंत्रों को अगर तुम पूरी निष्ठा से करोगी तो तुम्हें एक गुणवान पुत्र की प्राप्ति होगी। इस प्रकार वह महात्मा सुकन्या को किताब देकर अंतर्ध्यान हो गए। वर्षा भी बंद हो गई थी। तो मधुबाला का पति उसे ढूंढता हुआ उसके पास पहुंचा। मधुबाला और उसका पति ससुराल नहीं गए, बल्कि वे उसी जंगल में एक कुटिया बनाकर रहने लगे। मित्रों, भगवान विष्णु कहते हैं, हे लक्ष्मी, एक दिन की बात है, मधुबाला को पुत्र का ख्याल आया कि यदि मेरे पास एक पुत्र होता तो मेरे ससुराल में मेरी इज्जत होती। मधुबाला ऐसा सोच ही रही थी कि उसे साधु की दी हुई किताब की याद आई। मधुबाला ने पुत्र प्राप्ति के लिए उस किताब को पढ़ा। उस किताब में लिखा था कि स्त्री को पुत्र प्राप्ति के लिए रात्रि में पुरुष के दाएं ओर सोना चाहिए। इतना करने के बाद कुछ समय में बाईं करवट लेने से नाक का दायां स्वर और दाहिनी करवट लेने से नाक का बायां स्वर चलने लगता है। और जब भी तुम्हें पुत्र प्राप्ति की इच्छा हो, उस स्थिति में संभोग से पहले तुम्हें यह जान लेना चाहिए कि पुरुष का दायां स्वर और स्त्री का बायां स्वर चलने लगे, उसी समय गर्भ धारण किया जाना चाहिए। ऐसा करने से निश्चित ही पुत्र की प्राप्ति होती है। अगर कोई स्त्री इसके विपरीत नाक के स्वर चलने से पुत्री की प्राप्ति होती है। मित्रों, मैं आगे लिखा है लिखा था कि मासिक धर्म में शुरू होने के चार दिन पहले मिलन करने से पुत्र की प्राप्ति होती है। पांचवी रात में मिलन होने से पुत्री की प्राप्ति होती है। छठी रात में मिलन से पुत्र होता है। सातवीं रात में मिलन से बंद पुत्री होती है। आठवीं रात में मिलन से ऐश्वर्यशाली पुत्री होती है। नवमी रात में मिलन से ऐश्वर्यशाली पुत्री होती है। दर्शकों, भगवान विष्णु कहते हैं, हे देवी लक्ष्मी, जिस प्रकार उस मधुबाला ने आठवीं रात अपने पति से मिलन किया और गर्भ धारण किया, उस सुबह स्नान क्रिया से निवृत्त होकर हो गई और पूजा पाठ की, पूजा पाठ किया। इधर मधुबाला का पति लकड़ी काटने चला गया। उसके पति के जाने के बाद एक बहुत भयंकर तूफान आ गया। अब मधुबाला की झोपड़ी उस तूफान में उड़ गई और तेजी से बारिश होने लगी। बारिश से बचने के लिए मधुबाला एक पेड़ पर पत्ता लिख देती है और वह पत्ता उसी कोटर का था जिसमें पहले मधुबाला बारिश से बचने के लिए छिपी हुई थी। मधुबाला ने पेड़ पर पत्ता इसलिए लिखा था कि जब उसका पति पेड़ के पास आए तो उसे पता चल सके कि उसकी पत्नी मधुबाला उसी कोटर में जाकर छिपी हुई है। मित्रों, भगवान विष्णु कहते हैं कि हे लक्ष्मी, उधर मधुबाला कोटर में आकर छिप जाती है जो कोटर एक पेड़ की जड़ में बना हुआ था। अब इधर उस पेड़ के पास में दो राक्षसी का निवास स्थान था। इधर तो मधुबाला बारिश से बचने के लिए इस कोटर में छिपी रही। वे दोनों राक्षसी बारिश से परेशान होकर उसी पेड़ की तरफ चली आ रही थी। फिर पेड़ के नीचे आकर एक राक्षसी कहने लगी, मुझसे तो चला नहीं जाता, लेकिन मेरा मन कर रहा है कि सोने वाले टापू पर चली जाऊं। दूसरी राक्षसी बोली, अरे बहन, इसमें कौन सी बड़ी बात है, ये पेड़ हमें उड़ाकर के वहीं पहुंचा देगा जहां पर तुम्हें तुम्हारा सोने का टापू है। ऐसा कहकर वे दोनों राक्षसी पेड़ के ऊपर की दोनों शाखाओं पर बैठ गई। जैसे ही वह पेड़ की शाखा पर बैठी, पेड़ हवा में एकदम से उड़ने लगा। उधर थकी हारी मधुबाला कोठरी में छुपी हुई थी। कोटर में घुसते ही मधुबाला को नींद आ गई थी, किंतु पेड़ के उड़ने से उसके झटकों से उसकी नींद खुल गई। पेड़ को उड़ता देखकर वह एकदम से घबरा गई। जब मधुबाला ने कोटर से बाहर देखा तो उस पेड़ की डाल पर दो राक्षसी बैठी हुई थी। अंततः मधुबाला ने सोचा कि अभी कुछ भी करना खतरे से खाली नहीं है। उसने सोचा कि जो होगा अच्छा ही होगा। फिर कुछ देर की उड़ान के बाद में वह पेड़ एक सोने के टापू पर पहुंचकर उतर गया। कुछ देर बाद दोनों राक्षसी शिकार के लिए निकल गईं।
मित्रों, भगवान विष्णु कहते हैं, हे देवी लक्ष्मी, दोनों राक्षसी के जाने के बाद मधुबाला कोटर से बाहर निकली। कोटर से बाहर निकलकर चैन की सांस ली। जब मधुबाला सोने के टापू पर फैली रेत को देख, देखा तो वह शंका में पड़ गई। उसने देखा कि रेत तो चमचमा रही है। जैसे ही मधुबाला ने रेत को हाथ में उठाया तो वह एकदम से चिल्लाने लगी, अरे ये तो सोने की रेत है। उसने अपनी साड़ी के पल्लू में जितना हो सके उतना रेत बांध ली और पुनः आकर के उसी कोटर में छिप गई। मित्रों, भगवान विष्णु कहते हैं, हे देवी लक्ष्मी, जब मधुबाला उस कोटर में चली गई तभी दोनों राक्षसी पेड़ पर वापस आई। उन दोनों राक्षसी ने से एक राक्षसी कहती है, आज इतना भोजन करके मन तृप्त हो गया, हम लोग वापस लौट चलते हैं जहां से हम लौट आए हैं। और इस प्रकार वह पेड़ थोड़ी देर में उसी स्थान पर पहुंच गया जहां पर पेड़ उड़कर के गया था। मित्रों, भगवान विष्णु कहते हैं, हे देवी लक्ष्मी, वे मधुबाला उसी कोटर में छुपी छुपी रही जब तक कि वे राक्षसी किसी काम के लिए उस पेड़ से उतरकर कहीं चली नहीं गई। जैसे ही वे दोनों उस पेड़ से उतरकर चली गई तभी मधुबाला रेत लेकर कोटर से बाहर निकल आई और वह मन में सोचने लगी कि इतना सारा सोना जब मैं अपनी सासू माँ को दूंगी तो वह बहुत खुश होंगी, फिर वे कभी भी मुझसे नफरत नहीं करेंगी और प्यार करने लगेंगी। मित्रों, भगवान विष्णु कहते हैं, हे देवी लक्ष्मी, इधर तो मधुबाला ऐसा सोच रही थी, तब तक मधुबाला का पति उसे ढूंढता हुआ कोटर के पास आ जाता है। मधुबाला अपने पति को सारी बातें बताती है और अपने पति से कहती है, देखो मैं, मैं अपने, मैं आपके लिए क्या लेकर आई हूँ। ऐसा कहकर वह अपना सारा सोना अपनी सास को दे देती है। उसकी सास ने पूछा, तुझे इतना सारा सोना कहाँ से मिला? सुकन्या अपनी सास को भी सारी बातें बता देती है। मित्रों, भगवान विष्णु कहते हैं, सोना लेने के बाद उसकी सास क्रोधित होकर बोली, अरे मूर्ख औरत, तू सिर्फ इतना ही सोना लेकर आई है, इतने सोने से क्या होगा? तू चाहती तो वहां सारा सोना लेकर आ सकती थी। सास की बात सुनकर मधुबाला कहने लगी, माँ, इससे हमारी तीन चार पीढ़ियों के लिए इतना सोना काफी है। तब सास कहने लगी, अरे मूर्ख, धन भी कभी किसी के लिए काफी होता है? सोना जितना हो उतना ही कम है। अब तू देख, मैं अब जाऊंगी और कितना सोना लेकर आऊंगी।
मित्रों, भगवान विष्णु कहते हैं, हे देवी लक्ष्मी, मधुबाला ने अपनी सास को बहुत समझाया कि माँ वहाँ मत जाओ, वहाँ पर खतरा है, लेकिन उस लालची औरत और दुष्ट औरत को समझ में नहीं आया। उसने मधुबाला की एक भी बात नहीं मानी और वह जाकर उसी पेड़ के कोटर में बैठ गई। और जब राक्षसी पेड़ पर आई तो वे पेड़ उड़ने लगा। पेड़ उड़ता हुआ जा रहा था और मधुबाला की सास मन ही मन बहुत खुश हो रही थी। वह सोच रही थी कि आज मैं बहुत सारा सोना एक साथ बटोर लूंगी। मित्रों, भगवान विष्णु कहते हैं, हे देवी लक्ष्मी, मधुबाला की सास अपने मन में खुशियां मना रही थी। उसी समय एक राक्षसनी कहने लगी, आज हम सोना टापू पर ना जाकर मत्स्य द्वीप पर चलते हैं, मुझे मछली खाने का बड़ा मन कर रहा है। जैसे ही दोनों राक्षसों ने हाँ में हाँ मिलाई, वैसे ही वह पेड़ मत्स्य द्वीप की ओर उड़ चला। मित्रों, भगवान विष्णु कहते हैं, हे देवी लक्ष्मी, उस पेड़ के कोटर में बैठी मधुबाला की सास खुद पर संयम ना रख पाई और वह एकदम से बोल पड़ी, तुम सोना टापू क्यों नहीं जा रही हो? मत्स्य द्वीप ना जाओ, सोना टापू चलो। जैसे ही उस लालची स्त्री ने इतनी आवाज दी, तब दोनों राक्षसी को लगा कि जरूर ही कोटर में कोई है। उन राक्षसों ने उस लालची स्त्री को देखा तो उसे उठाकर पेड़ से नीचे फेंक दिया और धरती पर गिरते ही उस लालची स्त्री की मौत हो गई। जैसे ही उसकी मौत की सूचना उसके घर वालों को मिलती है, उस स्त्री का पति मधुबाला का ससुर मधुबाला के पास जाता है और कहता है, बेटी, मैं तो इसे पहले से ही समझाता था कि तू ऐसा काम मत कर, लालच करना ठीक नहीं है। बहुएं बेटी की तरह होती हैं, उन्हें प्रेम और स्नेह देना चाहिए, लेकिन इसने तो मेरी भी बात नहीं मानी और इसके कर्मों का फल आज इसे मिल गया। मित्रों, भगवान विष्णु कहते हैं, हे देवी लक्ष्मी, उधर मधुबाला सुखपूर्वक जीवन बिताने लगी। कुछ समय के बाद मधुबाला को एक गुणवान पुत्र की प्राप्ति हुई। पुत्र की प्राप्ति के बाद मधुबाला की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। वह भगवान का धन्यवाद करने लगी। साहूकार के बेटे, बड़े बेटे की पत्नी जो मधुबाला को पुत्र के नाम पर ताना दिया करती थी, जब मधुबाला को पुत्र की प्राप्ति होती है तब उसे सम्मान भी मिल गया। बड़े बेटे और बहू के दिन गरीबी में गुजरने लगे। साहूकार के बड़े बेटे की बहू मधुबाला के पैरों में गिरकर माफी मांगने लगी। मधुबाला एक बहुत ही दयावान स्त्री थी।
वह बहुत ही मधुर संबंध वाली स्त्री थी। वह अपनी जेठानी को माफ कर देती है और जो भी सोना लेकर आई थी उसमें से कुछ सोना अपनी जेठानी को भी दे देती है। इस प्रकार वह पूरा परिवार अच्छे से जीवन यापन करने लगा। मित्रों, भगवान विष्णु कहते हैं, हे देवी लक्ष्मी, समय धीरे धीरे सुखपूर्वक व्यतीत होने लगा तो साहूकार की बड़ी बहू का जो पुत्र था वह बहुत ही अवगुण वाला था। उसने सारा धन अवगुणों में बर्बाद कर दिया और मधुबाला को जो पुत्र हुआ वह बहुत ही गुणवान था। वह अपने जीवन में इतना आगे बढ़ा कि उसने अपने माता-पिता का नाम रोशन किया। जब सुकन्या और उसकी जेठानी का जीवन समाप्त हुआ तो मधुबाला को स्वर्ग की प्राप्ति हुई और मधुबाला की जेठानी को नरक की प्राप्ति हुई। मित्रों, भगवान विष्णु कहते हैं, हे लक्ष्मी, तुम्हारा पहला प्रश्न था कि कौन सी स्त्री भाग्य में संतान का योग नहीं होता है। समझ लो कि संत के द्वारा दी हुई किताब के उपरांत उसे संतान की प्राप्ति होती है। भगवान विष्णु कहते हैं, हे लक्ष्मी, तुम्हारा दूसरा प्रश्न था कि कौन सा गहना पहनने पर स्त्री या पुरुष की दर्दनाक मौत होती है। वह गहना है लालच। लालच रूपी गहना जो साहूकार की पत्नी ने पहना था। पहनने के कारण साहूकार की पत्नी दर्दनाक मौत हो गई। लालच रूपी गहना कभी भी नहीं पहनना चाहिए। भगवान विष्णु कहते हैं, हे लक्ष्मी, तुम्हारा तीसरा प्रश्न था कि कौन सा श्रृंगार करने पर स्त्री को स्वर्ग की प्राप्ति होती है। वह है पति रूपी श्रृंगार, यानी कि चरित्रवान और पतिव्रता स्त्री। जिस प्रकार मधुबाला मृत्यु के बाद स्वर्ग में गई, उसी तरह हर स्त्री को चरित्रवान और पतिव्रता होना चाहिए। भगवान विष्णु कहते हैं, हे देवी, अब तो तुम्हें पता चल ही गया होगा कि वे तीनों प्रश्नों के उत्तर क्या है, उत्तर क्या है जो आपने मुझसे पूछे थे। तब देवी लक्ष्मी कहती है, हे भगवान, मुझे अब मेरे प्रश्नों का उत्तर मिल चुका है। आपने मुझे जो ये मार्गदर्शन प्रदान किया है, इसे मैं संपूर्ण विश्व में विख्यात करूंगी। मित्रों, हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए। लालच एक बहुत बुरी बात होती है। जैसे उस साहूकार की पत्नी के साथ हुआ, वैसा आपके साथ ना हो, आप ध्यान रखें। मित्रों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ में कमेंट सेक्शन में राधे राधे अवश्य कमेंट करें। इस वीडियो को उन लोगों के साथ शेयर करें जिन्हें इस वीडियो की ज़रूरत है, जिनका आप मार्गदर्शन करना चाहते हैं। मित्रों, आप सभी का वीडियो यहाँ तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद।